आज आपको तकलीफ देने का मकसद ये है कि आज सुबह कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल चुनाव आयोग से जाके मिला था। उसमें डॉक्टर सिंघवी, श्री विवेक तनखा, श्री पीएल पुनिया, हमारे छत्तीसगढ़ के सीएलपी लीडर सम्मानित प्रणव झा जी और आपका दास भी उसमें शामिल था। तो तो हमने चुनाव आयोग को ये बताया कि बहुत ही संगीन गड़बड़ियाँ हो रही हैं छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में ईवीएम्स को लेकर। आपके भांति-भांति के लोग स्ट्रांग रूम्स में जा रहे हैं जहाँ पे ईवीएम्स रखी गई हैं, जहाँ पर कांग्रेस की पोजीशन स्ट्रांग है वहाँ पर ज्यादा ईवीएम्स खराब होने की, की सूचना आई है। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये कि मध्य प्रदेश के गृह मंत्री के चुनाव क्षेत्र में एक बिना नंबर की ईवीएम से लदी हुई बस काउंटिंग सेंटर पर पहुँचती है मतदान समाप्त होने के दो दिन पूर्व, दो दिन बाद, और ये कहा जाता है कि ये सरप्लस ईवीएम्स हैं। फिर ईवीएम काउंटिंग सेंटर जाने के लिए होटल में पहुँच जाते हैं और मध्य प्रदेश का चुनाव आयोग कहता है कि ईवीएम टैंपर ही नहीं हुए। तो हमारा सीधा-सीधा ये आरोप है कि छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में भाजपा बुखलाई हुई है और जो जनमत है उस जनमत से खिलवाड़ करने की पूरी कोशिश की जा रही है। हमने चुनाव आयोग से आग्रह किया है और आपके माध्यम से निवेदन करना चाहेंगे कि हर परिस्थिति में चुनाव आयोग ये सुनिश्चित करे कि जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उसके साथ किसी भी तरह का सबवर्शन ना हो। The videos are ready.
कलेक्टर साहब ने आदेश दे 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 गए थे जबकि। इसमें है क्या? जल्दी जल्दी जा रहा है। भैया जल्दी जल्दी आ रहा है, कुछ है डब्बे में है कुछ।
ये ये सागर का सागर का है, स्ट्रांग रूम से
ये डब्बे में है कुछ, डब्बे बॉक्स आए।
ये सागर मध्य प्रदेश का है।
दूसरा भी और भी है दो।
नहीं, नहीं, कहीं का भी नहीं। Don't touch me, don't touch me, उससे कुछ नहीं होगा। ए, ऐसे ऐसे चुनाव कराएँगे आप? हाँ, क्या नाम आपका? कहाँ से?
पोलिंग के बाद से नहीं,
नहीं, कौन से उसमें, कौन सी विभाग से? ऊर्जा विभाग से। आप कहाँ से? विनोद कुमार। क्या नाम है? विनोद कुमार। किस विभाग से? ऑडिट से। ऑडिट से। ये कैसे लाए?
ये तो उनको अलॉट हुआ है भाई, ये एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा है ये।
ये नहीं रख सकते हैं आप। ओके,
क्या हुआ?
आपका नाम क्या?
सोहनलाल भंडारी।
पीठासीन अधिकारी?
हाँ, नहीं, मैं सेक्टर हूँ।
सेक्टर अधिकारी, ओके।
एक और पुलिस स्टेशन में रखी हुई।
ये जो ईवीएम आप बस में देख रहे हैं, इनकी पूर्व परिस्थिति या प्रस्तुति थाने में थी। तो ईवीएम थाने में क्या कर रहे हैं? थाने से अज्ञात बस में चुनाव सम, हाँ, बिना नंबर की बस के दो दिन बाद, मेरी हिंदी कमजोर है, विनीत जी ठीक कर रहे थे, तो तो कहीं संवाद में गलती ना हो जाए। तो इसलिए हम कह रहे हैं, इसीलिए आपको दोबारा तकलीफ दी है कि आपके माध्यम से हम चुनाव आयोग को आगाह करना चाहते हैं कि बहुत भयंकर गड़बड़ी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव संपन्न होने के बाद EVM के साथ की जा रही है। देखिए, हमने चुनाव आयोग से आग्रह किया है कि तुरंत इन सारे मामलों की जाँच की जाए और इसके ऊपर एक वैलिड कार्रवाई होनी चाहिए और हम चुनाव आयोग के उत्तर का जो हमने रिप्रेजेंटेशंस दी हैं या उनके एक्शन का हम इंतज़ार कर रहे हैं, नहीं तो विकल्प सारे खुले हैं। जो संवैधानिक स्कीम है, उसके तहत चुनाव को पारदर्शक तरीके से कराना चुनाव आयोग का उत्तरदायित्व है। और अगर कोई भी गड़बड़ी सामने आती है तो उसको चुनाव आयोग के संज्ञान में लाना हमारी जिम्मेवारी है। और अगर हम पाएँगे कि आ, हमारे आग्रह के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हो रही है तो जैसे हमने पहले कहा फिर सारे विकल्प खुले हैं।
सर ये पहला वाला सीसीटीवी जो जारी किया वो कहाँ का है?
सागर का।
सागर का है।
और क्या आरोप लगा रहे हैं इसमें कि चेंज किया गया पीछे?
देखिए, पिछले दरवाजे से आ, आप ये क्या अंदर जा रहा था? पहली बात तो यह है कि स्ट्रांग रूम पीछे से खुला कैसे है? रात के समय स्ट्रांग रूम पीछे से खुला कैसे है? सुषमा स्वराज जी भारत की विदेश मंत्री हैं, Bharatiya Janata Party की शीर्ष नेता हैं। हम व्यक्तिगत तौर पर उनका बहुत सम्मान करते हैं, पर मुझे याद आ रहा है कि ये वही श्रीमती सुषमा स्वराज जी हैं जिन्होंने चौदह वर्ष पहले सर मुंडाने की बात की थी। तो कभी-कभी ये जो अहंकार और अज्ञानता का उत्कृष्ट सम्मिश्रण है जो Bharatiya Janata Party में कूट-कूट के भरा हुआ है, वो फूट-फूट के बाहर आता है। श्री राहुल गांधी जी ने उस प्रेस इंटरव्यू में यह भी कहा था कि हिंदू धर्म विनम्रता सिखाता है।
तो मेरी सुषमा जी से ये आग्रह है कि उस इंटरव्यू को जरा ध्यान से पढ़ें। कभी-कभी अपने से जो कम उम्र में, कम उम्र का हो, उससे भी सीख लेने में कोई हर्ज नहीं होता। विधानसभा के चुनाव चल रहे हैं। विधानसभा के चुनाव में बिल्कुल अर्जुन की तरह हमारा निशाना इन पाँच राज्यों के ऊपर है। कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जिसपे तमाम विपक्ष को लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं को वर्बलाइज करने के लिए एकजुट या एक मंच पर देखा जाता है। तो जैसे मैंने पहले कहा कि जो किसानों का मुद्दा है, ये एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है, बहुत ही बहुत ही मानवीय लिहाज से एक, एक इस तरह का इशू है जिसके ऊपर सारा विपक्ष नहीं, पर अगर विपक्ष उसकी बात करे तो सरकार को भी उसके ऊपर संवेदनशील दिखाई पड़ना चाहिए। सबसे पहले तो इस बात पर चिंतन और मनन करने की जरूरत है कि इस मुल्क में सा-, जो सार्वजनिक संवाद है उसका स्तर किसने नीचे किया। आज अगर आप को आपत्ति है किसी कांग्रेस के नेता के बयान के ऊपर, और हमारा ये मानना है कि सार्वजनिक संवाद का स्तर ऊपर रहना चाहिए, पर इसकी गहराई में जानकर ये देखना पड़ेगा कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई और इसके सूत्रधार दुर्भाग्यपूर्ण वर्ष भारत के प्रधानमंत्री हैं। अगर पिछले तिरपन महीनों में सार्वजनिक संवाद को नीचे लगाने लाने में किसी ने सबसे अहम भूमिका निभाई है तो वो भारत के प्रधानमंत्री हैं। The Prime Minister has a special responsibility to set the bar high. And the Prime Minister has deliberately lowered the bar and lowered it to a nadir. So therefore, if you want that the public discourse in this country should be of a certain level, then I think the current Prime Minister should heed the advice which the former Prime Minister gave him on the 26th of November 2018 at the India International Center. Sardar Navjot Singh Sidhu ji ने अपने आप स्वयंभू अपनी पाकिस्तान यात्रा का स्पष्टीकरण दे दिया है। इसके ऊपर और किसी टिप्पणी की आवश्यकता नहीं है और इससे पहले इस मुद्दे के ऊपर बहुत ही विस्तृत तौर पर पंजाब के मुख्यमंत्री का बयान आ चुका है। पहले भी मैं इस बात को कह चुका हूं और दोहराने में कोई संकोच नहीं है कि 1986 से लेकर 2018 तक आप एक तरफ चुनाव की तारीखें लिख लें और दूसरी तरफ आरएसएस भाजपा के राम मंदिर के आह्वान का जो उद्घोष उनका उनके शीर्ष नेतृत्व करता है उसके वाक्यों को लिख लें और आप पाएंगे कि इनको राम मंदिर की सिर्फ तब याद आती है जब चुनाव पास होता है।